नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग देखेंगे कि एक बहुत बड़ा न्यूज़ मार्केट में आ चुका था, जहां पे दस हज़ार करोड़ के प्रोजेक्ट का न्यूज़ था। वो न्यूज़ के बाद जो रिलेटिव स्टॉक है वो रिलेटिव स्टॉक में किस तरीके से बढ़िया उछाल आया, लेकिन उसके बाद दोबारा मार्केट नीचे आके सेम जगह पे क्लोज हो गया। तो इसके पीछे का एक टेक्निकल रीज़न और प्राइस एक्शन के हिसाब से हम लोग समझ लेंगे, तो आपको प्राइस एक्शन और न्यूज़ को किस तरीके से कंबाइन करना है उसका आइडिया आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ के बारे में बता देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है एन एच ए आई मतलब national highway authority of India की तरफ से आठ हज़ार से दस हज़ार करोड़ का जो प्रोजेक्ट है उसको जल्दी मंजूरी मिलने की संभावना थी, ऐसी न्यूज़ आई थी। फिर उसके बाद उसके जो डिटेल्स आए थे उस डिटेल में क्या मेंशन किया गया था कि प्रोजेक्ट जो है प्रोजेक्ट के लिए छः बोलियाँ आई हुई थी और वहाँ पे वो जो प्रोजेक्ट है वो प्रोजेक्ट में एक्चुअल में क्या होने वाला था, तो दिल्ली मुंबई कॉरिडोर, अमृतसर जामनगर कॉरिडोर के लिए काम करने वाले थे। तो उसका इम्पैक्ट जो है, उसका इम्पैक्ट जो मार्केट में किस तरीके से आया, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पच्चीस सौ किलोमीटर के प्रोजेक्ट को मंजूरी की संभावना थी। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको यहाँ पे देखनी पड़ेगी कि अभी जो मैं आपको बताऊँगा न्यूज़ को किस तरीके से एनालाइज करना है, तो यहाँ पे ये मंथ आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पे क्लियर कट लिखा हुआ था कि नाई मतलब N national highway authority of India के दिसंबर के अंत तक वो पच्चीस सौ किलोमीटर के प्रोजेक्ट को मंजूरी की संभावना थी। तो ये जो न्यूज़ जब मार्केट में आई तो ये दो बज दो बजकर के दो बजने के करीब ये मार्केट में न्यूज़ आई थी। तो उसकी वजह से स्टॉक मार्केट में क्या इम्पैक्ट हो गया यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाई देगा। ये आईआरबी का जो स्टॉक है, आईआरबी के स्टॉक का मैंने एक मिनट का चार्ट आपके सामने लगाया हुआ है और जब फ्लैश होने लगी न्यूज़ बिजनेस न्यूज़ चैनल के ऊपर तो दो बजे के करीब ये न्यूज़ आई थी। तो वहाँ में एकदम से मूवमेंट आ गई और वहाँ पे ऑलमोस्ट सेवन परसेंट स्टॉक ऊपर चला गया और फिर उसके बाद दोबारा नीचे आके ऑलमोस्ट डे ओपनिंग जहाँ पे हुआ था वहीं पे क्लोज हो रहा है अभी शेयर। तो इसको आपको समझना पड़ेगा प्राइस एक्शन के हिसाब से। अभी हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले डेली चार्ट के ऊपर चले जाते हैं। जब हम लोग डेली चार्ट के ऊपर चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्लियर कट दिख रहा है कि मार्केट में प्राइस एक्शन के हिसाब से मार्केट जब नीचे आ रहा था तो नीचे आने के बाद दोबारा जो ऊपर चला गया, वो ऊपर चला जाने के बाद यहाँ पे मार्केट ने एक कंसोलिडेशन का जोन बनाया हुआ है। और जब तक मार्केट ये रेंज बाउंड फेज में रहता है, कितना भी पॉजिटिव न्यूज़ आपको मार्केट में आने दो, जब तक मार्केट ये रेंज बाउंड फेज के अपर जोन को या लोअर जोन को डिसाइसिवली विथ वॉल्यूम ब्रेक नहीं करता तब तक वो न्यूज़ का इफेक्ट कुछ भी नहीं रहता। तो आपको एक बात इससे आगे ख्याल रखनी है कि जब भी आप न्यूज़ को एनालाइज करोगे या फंडामेंटल रीज़न को एनालाइज करोगे तब आपको उसको प्राइस एक्शन के साथ क्लब करना पड़ेगा। अगर आप उसको प्राइस एक्शन के साथ क्लब करोगे तो जो आपका सक्सेस रेट है ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का, जो एक्यूरेसी है ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का, वो बढ़ जाएगा। तो जैसा मैंने अभी आपको बताया, जो इम्पेशेंट ट्रेडर है वो इम्पेशेंट ट्रेडर यहाँ पे फंस चुके हैं अभी। तो अभी इसमें आगे क्या हो सकता है वो डिपेंड रहता है कि जो जोन मैंने अभी आपको बताया हुआ है, ये जोन को जब तक मार्केट ब्रेक नहीं करेगा तब तक हम लोग इसमें कुछ नहीं बोल सकते। तो इसी तरीके का प्राइस एनालिसिस मैं खुद के ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी में यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये अपना एक टेलीग्राम का चैनल है, प्रोफेशनल ट्रेडर nayanpokharkar के नाम से, जहाँ पे पैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। वहाँ पे मैं फ्री में सिग्नल्स देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैंने सेंचुरी टेक्सटाइल का सिग्नल दिया था, कब यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है ये भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ। और जो सिग्नल मैं यहाँ पे देता हूँ उसी तरीके के सिग्नल के ऊपर मैं खुद के अकाउंट में भी एग्जीक्यूट करता हूँ और मेरे खुद के अकाउंट का भी मैंने यहाँ पे रियल ट्रेड प्रूफ दिखाया हुआ है। उसी के साथ साथ मैं यहाँ पे निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल्स भी देता हूँ। वो लेवल्स के ऊपर मैं खुद भी ट्रेड करता हूँ और जो FREE Updates के ऊपर ट्रेड करते हैं उनके भी मैं यहाँ पे प्रॉफिट के प्रूफ्स आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि अभी ये जो फॉलोअर है इन्होंने FREE Updates के ऊपर ट्रेड किया था और इनको पंद्रह हज़ार के ज़्यादा का प्रॉफिट हो चुका है। तो ये जो टेलीग्राम का सर्विस है ये कम्प्लीटली फ्री है। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में दिया हुआ है। आपको चाहिए तो आप ये लिंक के ऊपर क्लिक करके ये FREE service को ज्वाइन कर सकते हो। उसी तरीके से अपना एक YOUTUBE का चैनल है nayanpokharkar के नाम से। ये YOUTUBE के चैनल के ऊपर मैंने बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस डाले हुए हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ये YOUTUBE के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लॉन्च करता हूँ तो इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए और लाइक करने के बाद शेयर कीजिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाएगा। अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक का एनालिसिस करके चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में वो स्टॉक का नाम बता दीजिए, तो मैं प्राइस एक्शन के हिसाब से उसका आपके लिए एनालिसिस करने की मेरी तरफ से पूरी की पूरी कोशिश करूँगा। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। Thank you very much.